पूरे दिन शाम पांच बज़ कर पंदरा मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चाथ उनरवसु नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे यदि सहयोगी लगन रहा बुद्ध और राहू की इस्तिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे। निर्णे लेने की छमता प्रभावित होगी, याददास्त में कमी और सामान गायब होने या चोरी होने का अन्देशा भी बनता है। मेश राशी के जातकों के लिए चंद्रमा आज पराकरम भाव में चल रहे हैं। सार्थक पहल जारी रहेगा, हर काम करने में उत्साह की इस्तिती बनी रहेगी। सरकारी योजनाएं सुचारू ढंग से चलती रहेंगी, मगर मा के स्वास्त की चिंता, सामान गायब होना या चोरी होने का अन्देशा और भ्रमात्मक इस्तिती का सामना भी करना पड़ सकता है। हाला कि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, साजेदारी लाह दायग रहेगी, सिक्षा प्रतियोगिता के लिए समय अनकूल है, वैवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी, अभिष्ट मित्रों से मुलाकात होगी और विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिल सफलता दायग सि वाड़ी में सुधार होगा, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, बौधिक छमता में विद्धियोगी मगर मानसिक और इस्थिरता संभावित है, प्रयासों में कमी और निर्णय लेने की छमता भी प्रभावित रहेगी, फिर भी अपनी बौधिक छमता का इस्तेमाल ब्या समाचार मिल सकता है, और पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी, और स्वात संभन्दी जटिल्ताओं पर सावधानी अपेक्षित है, मित्वन रासी के जातक स्वस्त वावर जावान महसूस करेंगे, रचनात्मा क्रिया शीलता बनी रहेगी, नियत्तित करने की छमता भिक्सित होगी, कुछ हतिरिक्त जिम्मेदारी का निर्वहन करना पड़ सकता है, सरकारी कामकाज पूरे होंगे और सासन सता वाधिकारियो का सहीयोग बना रहेगा, चन्द्रमा आज आपगी रासी पर ही चल रहे हैं, ब्रहमात्मक दौर भी जारी रहेगा, हालाकि आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा, सिच्छा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी, संतान पक्ष से राहत भरी ख़वर मिल सकती है, पारिवारिक सुक सवार्द में बृद्धी होगी, स्वास संबन्धी आवस्चक सावधानी रखनी चाहिए, और मांगली कारियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, करक रासी के जातकों के लिए चन्द्रमा आज बारहमे घर में मिथुन रासी में चल रहे हैं, सामाजिक व अब्यावसा पक्ष मजबूत रहेगा, आपकी यतिरिक जिम्मेदारी, सक्रिता और उर्जास्तर हर काम में सफलता दिलाएंगे, मगर संतान संबन्धी मामलों में अनावस्चक चिन्ता बनी रहेगी, सिक्षा प्रतियोगिता के लिए सार्था क्रयास जारी रखें, अच्छे कामों में संभव है, भूमी वाहन या प्रापर्टी इक्तियादी के लिए अनकूलता बनी रहेगी, नयायाले या वादविवाद संबन्धी मामले आज के दिन अनकूल रहेगे, छोटी यात्रा या प्रवास की स्थिती बनी हुई है, नीजी संबन्धों में तनाव संभावित है और परिवार जनों के स्वास पर ध्यान देना चाहिए, मांगली कर्यों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा सिंग राशी के जात्कों के लिए चंद्रमा एकादस भाव में चल रहे हैं, प्रभावसाली ब्यक्तित और सकारात्मक प्रेरणा बनी रहेगी, ब्यावसाइक साजेदारी में लाव संभव है आर्थिक मामलों में सावधानी अपयक्षित है, आयके संसाधनों में ब्रिद्धी होगी, भविष्ट की योजनाओं में निवेश के लिए समय अनकूल है, संतान संबंदी चिंताओं में कमी आएगी, वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे, पारिवारिक दायितु की पूर मांगली कारियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, कन्या राशी के राशी स्वामी बुद्धे कादस भाव में सूरे के साथ बैठे हैं और चंद्रमा आपके दसम भाव में राहु के नक्षदर में चल रहे हैं, ब्यावसाइक उन्नती का दोर जारी रहेगा, मित्रों सहयोगीों और राजनितिक व्यक्तिएं से दिशानिर्देश और सकारात्मक प्रेरणा मिलती रहेगी, साजेदारी लावधायक रहेगी, आर्थिक सहयोग मिलता रहेगा, मगर कारिच छेतर में भ्रहम की इस्थिती भी बनी रहेगी, और विरोधियों से सावधानी अपेक् हालाकि शुक्र के ब्रिहस्पति के साथ होने से धायर प्रतिनी धित्य करने की छमता और सकारात्मक आर्थिक निरणय लेने की मानसिक्ता बनी रहेगी और विवाद को निप्टाने की कोशिस सफल रहेगी पारिवारिक सुक सवार में व्रिद्धी होगी और अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी तूला राशे के जातकों के लिए चंद्रमा भागे भाव में राहू के नक्षत्र में चल रहे हैं अचानक बाधा संभाव है मगर धन लाव की इस्तिती अच्छी रहेगी और कारी छेत्र में उत्साह बना रहेगा कुछ रुके हुए काम संपन्ध होंगे मगर राहू के दसने घर में होने से कारी उजिनाओं में अचानक बाधा या रुकावट का संकेत भी मिलता है साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक सिद्ध होंगे और राजनीतिक व्यक्ती से भेट संभाव है सिक्षा प्रत योगिता के छेत्र बे सफलता मिलेगी विवादित मामलों को निप्टाने में मित्रों का सहयोग मिलेगा धार्मिक भावना बलवती रहेगी विवादित प्रयास फलिभूत होंगे मगर मन अंतरदंद और आशनकाओं से भरा रहेगा स्वास सम्मंधी आवस्चक साउधानी वरकरार रखें और मांगली कारिक्रम आज के लिए अनकूल रहेंगे ब्रिश्चक रासे वाले जातकों के लिए पराकरम भाव में मंगल उच्च के होकर केतु के साथ बैठा है और चंद्रमा आठरे घर में राहू के नक्षत्र में चल रहे है सकारात्मक कारि उर्जा का सहयोग बना रहेगा मगर महत्पूर निरने सोच समझ कर लेना चाहिए हाला कि कारेच्षेत्र में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा ब्यावसाई की योजनाओं के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और उसमें निवेश लावदायक रहेगा हाला कि कुछ कामों में रुकावट का संकेत भी मिलता है संतान संबन्धी मामलों में खर्ट संभावित है नए रिष्टे का प्रस्ताव मिल सकता है नकारात्मक विचारों वाली लोगों से दूरी बना कर रखें और छोटी यात्रा या प्रवास संभावित है साथ ही वाहन चलाने में सावधानी वरतें और मांगली कारेकरम के लिए उचित समय का इंतिजार करें धनु राशिके राश्य स्वामी प्रिहस्पती अपने नक्षत्र में एकादस भाव में बैठा हैं और चंद्रमा सात्वे घर में चल रहे हैं आज हर मामले में अनकूल महसूस करेंगे आपकी कारी वर्जा बढ़ी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा ब्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू ठंग से चलता रहेगा साज्यदारी में सावधानी अपयक्षित है नई कारी वर्जिनाव के प्रति समय अनकूल है सुरे बुध की यूती कारे छेत्र के लिए लावडायक रहेगी सिक्षा प्रतियोगिता के छेत्र में समय अनकूल है संतान परक्ष से सुखत समाचार मिल सकता है नीजी संबन प्रगाड होंगे और वयवाहिक प्रस्ताव अनकूल रहेंगे मकर राश के राश स्वामी सनी बारहमे घर में बैठे हैं और चंद्रमा छठमे घर में चल रहे हैं जिससे ब्यावसाई कुन्नती में सहयोग और आठिक लाव मिलता रहेगा मित्रों से सहयोग और संतान के प्रदियातमिश्वास में ब्रिद्धी होगी सासन सत्ता का सहयोग और आंतरिक प्रेरणा बनी रहेगी मगर सूर्य बुद्ध की यूती आठ्वे घर में होने की वजह से मन में अनावर्षक चिंता, पत्मी की स्वास संबंधी जटिलताएं और साजे दारिम में भ्रहमात्म किस्थिती संभावित है सिख्षा प्रत्योगिता में सहयोग मिलेगा और स्वास संबंधी आवस्यक सावधानी बनाए रखें मांगली कामों के लिए उचित समय का इंतियार करें कुम्भ राशिके राशिस्वामी सनी एकादस भाव में बैठ हैं और चंद्रमा पांच में घर में चल रहे हैं स्वास संबंधी उतार चड़ाव और आत्मिश्वास में भ्रमात्म की स्थिपी संभावित हैं मगर ब्यावसाइक पक्ष मजबूत रहेगा और भागेवस कुछ काम संपन्ध होंगे सासन संताव और दिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नई कार्यों जिनाव के प्रति आपका प्रयास सफल हो सकता है बिरोधियों से सावधानी अपेक्षित है संतान संबंधी सुप समाचार मिल सकता है सिच्छा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें आवशक संसाधनों में बिद्धी के साथ साथ खर्च भी संभव है परिवार में हर्थ और प्रसन्यता का माहौल बना रहेगा और वैवाहिक मामले फलिभूत होंगे मीन राशे के राश्यस्वामी प्रयास जारी रखें और चंद्रमा चौथे घर में चल रहे हैं नकारात्मक वीचारों वाले दफ्कियों से परहेज करें फरिष्थितियों को ध्यान में रखते हुए सार्थक प्रयास जारी रखें सामान गायब होने या चोरी होने का अंदेशा बनता है चंद्रमा राहू के करीब होते जा रहे हैं और आज राहू के नक्षत्र में हैं कुछ समय के लिए धैर और आत्मजिश्वास में उतार चढ़ाव संभावित है मगर काम होते रहेंगे और आर्थिक लाव मिलता रहेगा महतुपूर्ण निरनय स्वच समझ कर लेना चाहिए विद्याथियों को मानसिक दबाव महसूस होगा मेहनत करनी पड़ेगी स्वास समंधी आवसर सावधानी बनाए रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए